नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। आज फिर हम एक बड़ी अपडेट के साथ आपके साथ हाजिर हुए हैं। तो दोस्तों, हम आपको बताते हैं एरियर को लेकर क्या बड़ी अपडेट है। तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करेंगे। 7thpaycommission कब आएगा 18 महीने का डीए एरियर? तो दोस्तों क्या है नई अपडेट, जो 18 महीने का जो डीए है जो रुका हुआ है उसी को लेकर बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है। तो इसमें बताया जा रहा है कि जो प्रधानमंत्री कार्यालय में जो आपकी फाइल है वो पहुंच चुकी है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि यह नवंबर महीने में, यानी कि जो इस महीने के लास्ट तक इसका हल निकाला जा सकता है। और हालांकि सरकार की ओर से इसके बारे में अभी तक कोई अधिकारी बयान जारी नहीं किया गया। दोस्तों हम आपको बता दें कि मामले को लेकर पेंशन ने बीती 7 दिसंबर को धरना दिया था और इस बारे में वित्त मंत्रालय और पीएम मोदी को एक चिट्ठी भी लिखी थी। चिट्ठी में क्या लिखा था वो भी हम आपको बताते हैं। भारतीय पेंशन एसोसिएशन ने कर्मचारी पेंशनर के महंगाई भत्ते यानी कि डीए और डीआर महंगाई राहत के एरियर का बकाया भुगतान करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से अपील करते हुए इस मामले में मदद करने के लिए कहा। वित्त मंत्रालय ने कोरोना महामारी के चलते हुए मई 2020 में डीए बढ़ोतरी को 30 जून 2021 तक रोक दिया था और इसके बाद 1 जुलाई 2021 से इसे फिर से बहाल करने का निर्देश दिया गया है। एक साल में दूसरी बार बढ़ा डीए। दोस्तों हम आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने इस साल जुलाई में डीए की दर में वृद्धि करते हुए 17% से बढ़ाकर 28% कर दिया गया है। इसमें एक बार फिर 3% की वृद्धि करते हुए 31 कर दिया गया और उम्मीद जताई जा रही है कि पीएम मोदी पेंशन की चिट्ठी पर संज्ञान लेते हुए इस महीना कोई निर्णय ले सकता है। फिटमेंट फैक्टर बढ़ने की भी उम्मीद उठी है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जो आपका फिटमेंट फैक्टर है डीए में वृद्धि के साथ ही केंद्रीय कर्मचारियों ने फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की मांग भी उठाई थी। सेवन सीपीसी के सिफारिश के आधार पर केंद्रीय कर्मचारियों के न्यूनतम वेतन में वृद्धि के लिए फिटमेंट फैक्टर लागू किया गया था और उसे जो फिटमेंट फैक्टर 2.57 निर्धारित किया गया था, लेकिन केंद्रीय कर्मचारी की मांग रही है कि इसको 3 जो निर्धारित है वो किया जाए। क्या होता है उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। फिटमेंट फैक्टर केंद्रीय कर्मचारी की वेतन वृद्धि तय करने के लिए फिटमेंट फैक्टर अहम रोल अदा करता है।
सातवां वेतन आयोग की सिफारिश के अनुसार केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी भत्तों के अलावा उसकी बेसिक सैलरी फिटमेंट फैक्टर से ही तय होती है। कर्मचारी का वेतन तय करते समय डीए, टीए, एचआर के साथ बेसिक सैलरी को सातवां वेतन आयोग के जो फिटमेंट फैक्टर दो पॉइंट पाँच सात से गुणा करके किया जाता है। ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। ऐसे ही बड़ी अपडेट के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।